थाना ताजगन छेत्र सित ओमश्री अपार्टमेंट्स में हुई महिला की हत्या के बाद छेत्र में संसरी का महल पैदा हो गया छेत्रिये लोगों द्वारा दी गई सूशना पाते ही पुलिस बल मौके पर पहुच गया जिसके बाद पुलिस ने शर्फ को कबजे में लेते हुए पोस्मार्टम के लिए भेज दिया वहीं मामले की तफ्तीश घंबीरता के साथ शुरू कर दी गई है प्रेम और सौहार्थ के नाम से जाने वाली ताजनगरी में एक रूख अपा देने वाली घटना सामने आई है मामला आगरा के ओमश्री अपार्टमेंट्स का है जहां शुकरवार को एक महिला की छट से गिर कर मौत हो गई जिसके बाद आसपरोस में रहने वाले लोगों ने पुलिस को सूचना दी और मौके पर पहुची पुलिस ने अपनी जाच परताल शुरू कर दी कदम दर कदम पुलिस की तबदीश जितनी आगे चलती रही मामला उतना ही संसनी से भरा होता गया आगरा के इस ओमश्री अपार्टमेंट से गिर कर हुई महिला की मौत गिर कर नहीं बलकि उसे चौथी मंजिल से फेक कर हत्या कर दी गई मामले की हकीकत जैसे ही आसपरोस में फैली इस घटना की जानकारी के बाद संसनी भरा महल बन गया जिसके बाद पुलिस ने ततपड़ता दिखाते हुए मौके और मौका समहलने का काम किया दरसल घटना थाना ताजगंत इलाके के ओमश्री अपार्टमेंट की है जहां फ्लैट नमबर 406 में रितिका नाम की युवती एक युवक के साथ लिविन में रहती थी पुलिस के अनुसार आज कुछ युवक और महिला उनके फ्लैट में पहुचे थे मौके पर पहुचे डिप्टी स्पी अर्चना सिंग ने घटना की जानकारी थी पुलिस की तप्तीश में अब ये सपस्ट हो चुका है कि ये महद गिरकर हुई मौत नहीं है बलकि फ्लैट में आए कुछ युवक और जिफ्टी द्वारा फेका गया है मामले की जानकारी होते ही वरिस पुलिस अदिशक सुदीर कुमार सिंग ने मामले को संग्यान में लेते हुए इस केस को गंबीरता के साथ लेना शुरू कर दिया यह ताजगंशित के एक अपार्टमेंट में एक महिला लीविन में लगवाग डेट साल से अपने पुरुष मित्र के साथ रह रही थी उसकी शादी एक दूसरी जगे हुई थी और यह लोग छुपके लगवाग डेट साल से यहां पर रह रह रहे थे उसका जो पहला वाला हस्वेंड है जो हस्वेंड है वो और उसकी बहने और कुछ और लोग आज जब उन्हें पता चाला तो अपार्टमेंट के फोर्थ फिलोर पर गए थे और वहां उनके साथ मार पीट की और बाद में आरोपी है कि उन्होंने लेडी को जो लिविन में आगया अभी कुछ और लोगी तलाश की जा रही है और बहुत जल्दीन की गर्फतारी समशित की जाए फिलाल मौके पर पहुची पुलिस ने मौके से लिविन में रह रहे है यूवक और फ्लेट पर आई दो महिला और एक पुलिश यानी चार को हिरासत में ले लिया है डी